Good morning my dear student. आज के वीडियो लेक्चर में हम mollusca का वर्गीकरण के बारे में डिस्कशन करेंगे। संघ mollusca ये नॉन कॉर्डेट्स का सबसे दूसरे नंबर का बड़ा संघ या फाइलम है, जिसमें लगभग आठ हज़ार लिविंग स्पीशीज तथा चालीस हज़ार विलुप्त प्रजातियाँ ज्ञात है। जॉनसन ने 1950 में इस संघ को mollusca नाम, mollusca शब्द दिया। इस संघ में स्नेल्स, सीपी, oyster, mussels, squid, octopus जैसे सदस्य सम्मिलित है। इस संघ में सदस्य त्रिस्तरीय द्विपार्श्वीय सममित देह गुहा तथा गुदाहीन खंडविहीन होती है। इसमें कैल्शियम कवच, foot, mantle, mantle cavity mollusca के करेक्टरिस्टिक के रूप में पाए जाते हैं। इस संघ में सम्मिलित सदस्यों में सिमेट्री, फुट, मेंटल, गिल और नर्वस सिस्टम, तंत्रिका नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र के लक्षणों के आधार पर छह वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। फर्स्ट आता है इसमें मोनोप्लेकोफोरा। मोनोको मोनोप्लेकोफोरा में के जो एनिमल होते हैं इनकी बॉडी द्विपार्श्व सममिति, चपटा, अंडाकार व सेगमेंटेड होता है। मेंटल कवच एक कपाटीय होता है। लोकोमोशन के लिए वेंट्रल फुट चौड़ा, चपटा और आठ जोड़ी पेशीय युक्त होता है। पाँच से छः जोड़ी गिल गिल्स श्रृंखलाएं पाई जाती है तथा छह जोड़ी नेफ्रिडिया समखंडीय स्थिति में होते हैं। रेडुला प्रेजेंट होती है। हार्ट में दो आलिंद और दो निलय होते हैं और ये यूनिसेक्सुअल होते हैं तथा इनके सदस्य समुद्री वासी होते हैं। इसका एग्जाम मोनोप्लेकोफोरा का एग्जाम्पल है नियोपाइला। दूसरा आता है इसका एम्फीन्यूरा। इस वर्ग में मोलस्कन समुद्री वासी होते हैं तथा इनकी बॉडी इनोलगेटेड यानी दीर्घित तथा द्विपार्श्व सममिति होता है। मुख व एनस टर्मिनल होते हैं, रेडुला प्रेजेंट होती है। फर्टिलाइजेशन इसमें एक्सटर्नल होता है और इसमें ट्रोकोफोर लार्वा स्टेज पाई जाती है। एम्फीन्यूरा को हम दो सब संवर्ग में वर्गीकृत किया गया है। पहला आता है पॉलीप्लेकोफोरा। पॉलीप्लेकोफोरा के जंतु द्विपार्श्व समिति तथा डोर्सोवेंट्रल चपटे होते हैं। कवच आठ पृथक अनुप्रस्थ प्लेटों का बना होता है, जो एक अनुदैर्ध्य लॉन्जिट्यूडल श्रृंखला में व्यवस्थित होते हैं। हेड होता है इनका छोटा होता है, नेत्र और स्पर्श यानी टेंटाकल्स, इसमें आई और टेंटाकल्स एब्सेंट होते हैं। पाद अधरीय चौड़ा, चपटा और मांसल होता है। पाचन तंत्र सुपरिवर्धित होता है। एक जोड़ी किडनी पार्श्व खांच तक फैले हुए रहते हैं तथा एक जोड़ी जनन वाहिनियाँ उपस्थित होती है। लाइफ साइकिल में ट्रोकोफोर लार्वा अवस्था पाई जाती है। पॉलीप्लेकोफोरा के एग्जाम्पल है काइटन, लेपिडोप्लूरस इत्यादि। अब इसकी दूसरी सब क्लास आती है एप्लो एप्लोकोफोरा। एप्लोकोफोरा संवर्ग में पाए जाने वाले जंतुओं का बॉडी द्विपार्श्व समिति होती है तथा इनमें मेंटल और सील और फुट एब्सेंट होते हैं। हेड छोटा तथा स्पष्ट होता है। पीछे की ओर एक गुहिका पाई जाती है जिसमें गुदा सीलोम वाहिनियाँ खुलती है, जो संभवतः इनकी मेंटल कैविटी होती है। रेडुला इसमें प्रेजेंट होते हैं तथा ये उभयलिंगी होते हैं। और जनन वाहिनियों के रूप में एक जोड़ी सीलोम वाहिनिकाएँ पाई जाती है, जिसे और तथा इसमें ट्रोकोफोर लार्वा पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल है नियोमीनिया। नियोमीनिया एप्लेकोफोरा का एग्जाम्पल है नियोमीनिया, प्रोनियोमीनिया। अब इसका थर्ड आता है गैस्ट्रोपोडा। क्लास आती है इसकी थर्ड गैस्ट्रोपोडा। गैस्ट्रोपोडा के एनिमल्स समुद्रीय तथा स्वच्छ जल स्थलीय तीनों में पाए जाते हैं। जो गैस्ट्रोपोडा के जो एनिमल्स होते हैं समुद्री भी होते हैं, स्वच्छ जल में भी पाए जाते हैं और स्थलवासी भी मोलस्कन होते हैं। इनकी जो शरीर की बॉडी है वह एसिमेट्रिकल होती है। अधिकांश मोलस्कन द्विपार्श्व द्विपार्श्व सिमेट्री के होते हैं। हेड इसमें स्पष्ट होता है जिस पर टेंटाकल्स, आई तथा माउथ होता है। पाद अधरीय तथा चौड़ा चपटा पेशी होता है। प्राय इसके पिछले भाग पर एक कठोर टुकड़ा ओपरकुलम जुड़ा होता है। गैस्ट्रोपोडा mollusca एक एक विशिष्ट काइटन का होता है जिसको हम ऐठन या टोर्सन कहते हैं। गैस्ट्रोपोडा का एक विशेष करेक्टर होता है जिसके अंतर्गत इसमें एक टोर्सन पाया जाता है, यानी जिसको हम वीमोटन भी कहते हैं। बक्कल कैविटी में रेडुला प्रेजेंट होती है। पाचन तंत्र में पेशीय ग्रसनी, ग्रसिका, आमाशय और इंटेस्टाइन तथा एनस प्रेजेंट होती है। श्वसन इसमें गिल द्वारा होता है। हार्ट एक पेरिकार्डियम द्वारा परिबद्ध रहता है। हार्ट में एक आलिंद तथा एक निलय होता है। अधिकांश पृथक द्विलिंगी होते हैं। डेवलपमेंट में ट्रोकोफोर और वेलिजर लार्वा अवस्था आती है। जो गैस्ट्रोपोडा क्लास के एनिमल्स होते हैं, इनके जो डेवलपमेंट है, इसमें दो प्रकार के लार्वा पाए जाते हैं। फर्स्ट आता है ट्रोकोफोर लार्वा और सेकंड आता है वेलिजर लार्वा। अवस्थाएं इसमें पाई जाती है। गैस्ट्रोपोडा को हम निम्न सब क्लास में बांट सकते हैं। फर्स्ट आता है प्रोसोब्रेंकिया। अधिकांश प्रोसोब्रेंकिया सब क्लास के जो अधिकांश एनिमल्स होते हैं ये समुद्री जल में पाए जाते हैं, कुछ फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं। आंतरंग पूजन में ऐंठन के कारण इनमें आठ के आकार का सदृश आकृति बना लेते हैं तथा कवच शंकु शंक्वाकार कोण जैसे सर्पिलाकार कुंडलित होता है। हेड एक जोड़ी इसमें टेंटाकल्स होते हैं और ये एकलिंगी होते हैं। इसमें एक जनन ग्रंथि गोनेड्स भी पाई जाती है। ट्रोकोफोर लार्वा और वेलिजर लार्वा के प्रावस्थाएं पाई जाती है। प्रोसोब्रेंकिया के एग्जाम्पल है पटेला, ट्रोकस और टर्बो इत्यादि। सब क्लास दूसरी है ओपिस्थोब्रेंकिया। ओपिस्थोब्रेंकिया में सभी गैस्ट्रोपोड समुद्रीवासी होते हैं और इसका जो कवच होता है रिड्यूस्ड अनुपस्थित होता है, ओपरकुलम प्राय एब्सेंट होता है। गिल इसमें एक होता है, <clears throat> एक आलिंद तथा एक वक्रक होता है। हेड में सामान्यतः दो जोड़ी टेंटाकल्स पाए जाते हैं और ये उभयलिंगी होते हैं और इसमें जो लार्वा अवस्था होती है वेलिजर लार्वा अवस्था पाई जाती है। ओपिस्थोब्रेंकिया के एग्जाम्पल है एक्टॉन, एप्लीसिया और हाइड्रेटिना, हाइड्रेटिना, एप्लेसिया और एक्ट्री एक्टियोन इत्यादि। थर्ड इसकी क्लास आती है, सब क्लास आती है पुल्मोनाटा।
पुल्मोनेटा में अधिकांश ये सभी फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, कुछ इसमें समुद्री जल पाए जाते हैं। कवच प्राय इनमें उपस्थित होता है परंतु ओपरकुलम एब्सेंट होता है। इसमें एक आलिंद तथा एक निलय होता है और गिल इसमें एब्सेंट होता है और ये उभयलिंगी होते हैं। फ्रेश वाटर में पाए जाने वाले घोंघे हैं हेलिक्स पार्टुला, हेलिक्स पार्टुला और लिमनिया। प्लोमोनेटा के एग्जाम्पल है हेलिक्स पार्टुला और लिमनिया इत्यादि, ये फ्रेश वाटर में पाए जाने वाले घोंघे होते हैं। फोर्थ क्लास आती है इसकी स्कोपोपोडा।